नमस्कार, स्वागत है आप सभी का Drishti ias के इस यूट्यूब चैनल में। Drishti ias ने यूट्यूब चैनल के माध्यम से उन परीक्षार्थी या विद्यार्थियों को विशेष रूप से ध्यान रखकर ये कार्यक्रम प्रारंभ किया है ताकि कई बार विद्यार्थी जीवटता या ऊर्जा के साथ तो तैयारी करते हैं, परंतु एक बेहतर रणनीति या गाइडलाइंस के अभाव में वो अंतिम रूप से चयनित नहीं हो पाते। इसीलिए विशेषकर उन विद्यार्थियों के लिए जो किसी कारण से सुदूरतम क्षेत्र से या तो बिलोंग करते हैं या वहीं रहते हैं या किसी कारण से दृष्टि के केंद्र पर क्लास आकर नहीं कर पाते, उनमें रणनीतिक तौर पर या उनमें जो तथ्य या अवधारणा के तौर पर एक मैच्योरिटी या वयस्कता चाहिए जो उनके तैयारी के लिए बड़ा आवश्यक या निर्णायक होगा, उस प्रक्रिया को सकारात्मक रूप से क्रियान्वित करने के लिए Drishti ias ने इस यूट्यूब चैनल को प्रारंभ किया है। इसमें विविध विषय के जो एक्सपर्ट्स हैं विश्लेषण करके सिलेबस से लेकर के प्रश्नों के पैटर्न तक को आप तक पहुंचाते हैं, ताकि आप उन विषय के प्रति जो प्रश्नों के आने का पैटर्न है उन प्रश्नों के स्रोत तक या प्रश्नों के पूरे कंटेंट या कंसेप्ट अर्थात तथ्य और अवधारणा तक अपने पहुंच को आराम से सुनिश्चित कर सकें, खुद से भी एक बेहतर रणनीति का निर्माण कर सकें और ये आपके चयन में काफ़ी निर्णायक हो सकता है। आजकल का समय स्मार्ट वर्क का है, थिंक विदाउट इंक का है, अर्थात बहुत ज़्यादा लिखे बगैर भी, हालांकि लिखना चाहिए चूँकि मेंस अर्थात मुख्य परीक्षा के लिए बड़ा आवश्यक होता है। इस प्रक्रिया में आप स्मार्ट वर्क की इस प्रक्रिया से ज़्यादा सरलता से प्रश्नों के स्रोत तक अपने पहुंच को सुनिश्चित कर सकते हैं। इस बात पे, इस तथ्य पर मैं बार-बार रिपीट करके आपको बताता हूँ। मैं संजीव श्रीवास्तव, भूगोल, पर्यावरण तथा पारिस्थितिकी के विश्लेषक के तौर पे इस दृष्टि के इस यूट्यूब चैनल में आपके सामने हूँ और अभी हम लोग उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग के जो 2017 में परीक्षा हुई थी, प्रारंभिक परीक्षा, उसके प्रश्नों के विश्लेषण को मैं कर रहा हूँ। इसे कुल मैंने तीन पार्ट में अर्थात part A, part B, part C के वीडियोज़ में बांटा था। आज का वीडियो पार्ट सी है, अर्थात उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग के प्रारंभिक परीक्षा का पार्ट सी वीडियो है, जिसमें कुल हम लोग 14 प्रश्नों को देखेंगे, समझेंगे कि उनके क्या स्रोत हो सकते हैं, उनके पैटर्न को, और कई बार खासकर जो क्लासेस मैंने लिया है उन क्लासेस के तुलना करके उसको भी मैं आपको समझाऊंगा। कई बार आपको लगता है कि ये तथ्य या ये अवधारणा हमें शामिल करना चाहिए, याद करना चाहिए अपनी तैयारी में या नहीं, तो आपको समझ में आएगा कि कुछ खास पैटर्न या कुछ खास सेक्शन हैं जहाँ से घूम घूम के प्रश्न आता है या जहाँ से अंतर संबंधित होकर प्रश्न आता है, उनको आपको तैयार अनिवार्यतः करना ही चाहिए। तो चलते हैं उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग 2017 के प्रारंभिक परीक्षा का जो पार्ट थ्री अर्थात थर्ड वीडियो है उसको, और देखते हैं प्रश्नों को, समझते हैं इस पैटर्न को।
जो पार्ट थ्री वीडियो का पहला प्रश्न है, यह पर्यावरण और पारिस्थितिकी से प्रारंभ हो रहा है। हालांकि इसमें कुछ वर्ल्ड के भी क्वेश्चंस आएंगे, बट मुख्य रूप से पर्यावरण तथा पारिस्थितिकी के प्रश्न ही आएंगे। प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा भारत में स्थापित प्रथम राष्ट्रीय उद्यान है? Which one of the following is the first national park established in India? Obviously the answer would be Jim Corbett. Basically sir Corbett एक बहुत बड़े शिकारी भी थे, आप ध्यान रखिएगा। सर कॉर्बेट एक बहुत बड़े शिकारी थे और उन्होंने सबसे पहले भारत में जो ये प्रक्रिया थी राष्ट्रीय उद्यान की या वाइल्ड लाइफ सेंचुरी को, उसको प्रारंभ किया था। लेकिन मुद्दा ये है सोचने का भी कि भारत में पहला जो राष्ट्रीय उद्यान बना किसी शिकारी के नाम पर कैसे बन सकता है? क्या ये द्वैत नहीं लग रहा आपको? किसी शिकारी के नाम पे क्या नेशनल पार्क का नाम होना चाहिए? जैसे हम किसी बहुत अच्छे कार्यक्रम को प्रारंभ करें और उसका नाम रखें रावण, रावण शिक्षा योजना, तो रावण हमारे यहाँ आदरणीय नहीं हो सकता। रावण दुष्ट के तौर पे जाना जाता है, एक विलेन के तौर पे जाना जाता है, असामाजिक तत्वों के रूप में जाना जाता है। तो यहाँ पे उत्तर ये होगा, थोड़ा सा मैं बेसिक से बता दूं आपको। सबसे पहले हालांकि इसका नाम था हैली राष्ट्रीय पार्क, हैली, और भी कई नाम इसके मिलते हैं, हैली राष्ट्रीय पार्क। लेकिन बेसिकली जो सर जिम थे, जो कॉर्बेट थे, सर कॉर्बेट, इन्होंने एक बहुत अविस्मरणीय कार्य किया भारत में, जो पशु और मानव, पशु पक्षी एवं मानव के बीच जो अंतराकर्षण से मानव समुदाय मारा जाता था और मानव समुदाय के मरने से फिर पशु या पक्षियों को मारा जाता था, इस चीज़ को सबसे पहले भारत में अलग करने का श्रेय, इस चीज़ को कम से कम करने का श्रेय जाता है जिम कॉर्बेट को, मतलब कॉर्बेट को। सर कॉर्बेट उनका नाम था। तो सर बेसिकली अंग्रेजों की एक परंपरा है जो लगा दी जाती है, जो कुछ अच्छे कार्य करते हैं। उन्होंने ही सबसे पहले डिमार्केट किया कि आखिर इस प्रदेश में जो पशु मारे जा रहे हैं उसका कारण यह नहीं है कि वहाँ के लोग शिकारी प्रवृत्ति के हैं, क्योंकि देखा यह गया था कि पशुओं को अर्थात कोई चीता ही है उसको, या तेंदुआ है, चीते तो वहाँ कम होते थे, तेंदुए खूब होते थे, आज भी तेंदुए खूब हैं जिम कॉर्बेट में। तो तेंदुओं को मार दिया गया, परंतु मार करके छोड़ दिया गया, अर्थात ना उनका मांस खाया गया और ना ही उसके खाल को ले जा करके टांगा गया घर में या उसको बेचा गया। ऐसे कई बार हुए। तो कॉर्बेट के दिमाग में बात आई, इसका मतलब यह शिकार किसी और कारण से है, और उन्होंने शोध करना शुरू किया। इस शोध में निष्कर्ष निकल के आया कि जो पशु कई बार सामाजिक जो गांव आदि थे उनसे जो गाय होती थी या जो बकरियां होती थी उनको पशु उठा के मतलब मार के खा जाते थे, कई बार उसमें आदमी भी मारे जाते थे। इस गुस्से या द्वेष की प्रक्रिया में मानव घेर कर पशुओं को मारते थे, उसमें बाघ भी मारे जाते थे।
हालांकि कॉर्बेट खुद जिम कॉर्बेट में जाकर के कई बाघों को मारे हैं, उनकी तस्वीरें वहाँ के आप जाएंगे अंदर में जो रिजोर्ट्स आदि बने हुए हैं उसमें तो रुकने की व्यवस्था भी वहाँ पे है, सफारी होता है, तो वहाँ पे उनके फ़ोटोज़ भी आपको देखेंगे। लेकिन चूंकि कॉर्बेट ने सबसे शानदार कार्य किया था कि मानव से पशुओं के अंतराकर्षण की प्रक्रिया को जब तक न्यूनतम नहीं किया जाएगा, समाप्त नहीं किया जाएगा, तब तक यह कन्फ्रंटेशन अर्थात पशुओं को मारे जाने की समस्याएं नहीं घटेंगी। इसके लिए उन्होंने कोर एरिया और पेरिफेरी एरिया में बांटा, जो आज भी चलता है अवधारणा के अंतर्गत, और साथ ही साथ ये प्रयास किया कि अंतराकर्षण न्यूनतम स्तर पे हो, और न केवल उन्होंने पशुओं को सुरक्षित किया बल्कि मानव समुदाय को भी सुरक्षित किया। इसलिए आज भी आप जाएंगे, जो परंपरागत गांव है उत्तराखंड के जिम कॉर्बेट के अंचल में, उन क्षेत्रों के गांव वाले भी कॉर्बेट को काबेट बोलते हैं। काबेट साहब ने अच्छा काम किया, किसने बताया? तो दादाजी के दादाजी ने बताया। इस प्रकार की चीज़ें उभर कर आती हैं। एनीवे, तो यहाँ पर जिम कॉर्बेट भारत का सबसे पहला राष्ट्रीय उद्यान था। ये 1936 में बना था। ये सारे प्रश्न इस प्रकार से आते हैं। मैं इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि कई बार प्रश्न इससे भी आता है कि एक तरफ राष्ट्रीय उद्यान दे दिया जाएगा और दूसरी तरफ उसके निर्माण की के वर्ष दे दिए जाएंगे, ऐसा भी हो सकता है। तो थोड़ा ये पर्सपेक्टिव है और हम लोगों के इस यूट्यूब चैनल के माध्यम से हम लोग यही बताने का प्रयास कर रहे हैं, या दृष्टि आईएएस या टीम दृष्टि यही संप्रेषित करने का प्रयास कर रही है कि प्रश्नों का ट्रेंड क्या है उसको समझिए, और प्रश्नों के ट्रेंड को समझकर एक बेहतर रणनीति के साथ जब आप तैयारी करते हैं तो बहुत आसानी से अपने चयन को भी आप सुनिश्चित कर सकते हैं। तो इस प्रश्न को अब छोड़ते हैं, हम लोग चलते हैं आगे। जो अगला प्रश्न है वो है सबके लिए सतत ऊर्जा दशक पहल है, ये संयुक्त राष्ट्र संघ का ही है। सबके लिए ऊर्जा दशक संयुक्त राष्ट्र संघ का है। बेसिकली जो सेक्रेटरी है यूएनओ के, इनका है sustainable development, energy concern with sustainable development, यानी ऊर्जा जो सतत विकास से संबंधित हो, सतत विकास सस्टेनेबल डेवलपमेंट से संबंधित हो। और इसी प्रक्रिया के अंतर्गत जो फंडिंग आदि भी है, या वर्ल्ड बैंक भी जो, या फिर आईएमएफ भी जो अनुदान दे रही है, फंडिंग दे रही है, अनुदान नहीं फंडिंग कहेंगे, फंडिंग सेंस की उस पर टैक्स भी लिया, मतलब टैक्स नहीं, उस पर एक इंटरेस्ट रेट भी लिया जाता है आईएमएफ के द्वारा। बैंक दर भी बहुत सॉफ्ट इंटरेस्ट रेट पे लोन देती है। तो ओवरऑल उसमें सतत विकास को, जो एनर्जी सेक्टर है उसको सतत विकास से जोड़ा गया। और जी सेवन की मीटिंग में स्पेशली इस बात को सेक्रेटरी जनरल ने उठाया यूएनओ के कि अब हमें समय, मतलब अब जो समय है वो है सतत ऊर्जा सबके लिए, यानी केवल उन क्षेत्रों के लिए नहीं जहां पे अब नया बनेगा, जो पहले से ताप ऊर्जा के केंद्र हैं, जैसे कोयला आधारित कोई ताप ऊर्जा का केंद्र है, उसको रिप्लेस कीजिए, उसके जगह पे ऐसे ऊर्जा के स्रोतों को लाइए जैसे सोलर प्लेट्स बहुत कारगर हो सकते हैं, जल विद्युत भी कारगर हो सकता है। इसके अलावा तरंगीय ऊर्जा, भूतापीय ऊर्जा, वायु ऊर्जा यानी पवन ऊर्जा, इन सब की स्थापना कीजिए और सब जगह करिए, सबके लिए कीजिए। तो ये ओवरऑल एक मापदंड के तौर पे, एक नीतिगत तौर पे जी सेवन की मीटिंग में, अब तो जी एट हो गया, उठाया गया और इसको तेजी से फैलाए जाने का कार्य भी चल रहा है सेक्रेटरी जनरल के द्वारा। तो इसका उत्तर हुआ यूएनओ। चलते अगले प्रश्न की ओर। भोपाल गैस दुर्घटना का कारण क्या था? ये बहुत ही बड़ी ट्रेजेडी थी भोपाल गैस दुर्घटना, जो मिथाइल आइसोनेट, बेसिकली उन्नीस सौ चौरासी का जो वर्ष था ना, ये भारत के लिए बड़ा ही दुर्दांत वर्ष था। चौरासी के वर्ष में हमारे माननीय प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी जी का की हत्या हो गई, राजनीतिक हत्या। इसके पश्चात सिखों के साथ जो नरसंहार हुआ, और गलती से ही सही परंतु उस समय के निवर्तमान तत्काल जो प्रधानमंत्री बने थे उनका स्टेटमेंट आ गया, बड़े वृक्ष जब गिरते हैं तो छोटे दब जाते हैं। आज भी ये मुद्दा बना हुआ है। और वर्ष के अंत में भोपाल गैस ट्रेजेडी का होना ये उससे कहीं से भी कम नहीं था। सरकारी आंकड़े तो पैंतीस सौ के आसपास थे, लेकिन मैं आपको बता दूं लगभग एक लाख लोग प्रत्यक्ष या अप्रत्यक्ष रूप से इस भोपाल गैस ट्रेजेडी से प्रभावित हुए थे। इस घटना का मूल्यांकन करके बता दे रहा हूं आपको कि जो एक पेस्टिसाइड बनाने वाली या कीटनाशक बनाने वाली एक फैक्ट्री थी, कीटनाशक निर्माण से कंसर्न, तो कीटनाशक के निर्माण में मिथाइल आइसोनाइट, आइसोनेट मतलब जो जहर है बेसिकली, इसके बहुत कम मात्रा से कीटनाशक यानी पेस्टिसाइड का यूज़ किया जाता है, जिसका दो यूज़ था। पहला बहुत माइल्डली वो जो इवन मस्कीटोज़ के लिए भी जो हम लोग कॉयल जलाते हैं उसमें भी उसका अंश होता है, बहुत माइल्ड होता है, इससे मच्छर मरते हैं। लेकिन खासकर कृषि की प्रक्रिया में जो कीटनाशक का यानी पेस्टिसाइड का यूज़ होता है, या मिल्क इंडस्ट्री में भी पेस्टिसाइड का यूज़ होता है ताकि दूध कम से कम मतलब थोड़ा देर तक सस्टेन करे, उसके लिए ये फैक्ट्री बनाई गई थी। लेकिन सबसे बड़ी बात क्या है, यूएस में पूरी तरह से फैक्ट्री बैन थी, इसके मशीन आउटडेटेड हो चुके थे और ये अनुमान था कि जहां भी इस मशीन को लगाया जाएगा दुर्घटना अवश्यंभावी है और निकट चार से पाँच वर्षों में ही अवश्यंभावी है। अब सोचिए, सीधे सीधे मौत को आमंत्रित करना, और भारत सुशासन अभिशासन तो बहुत दूर की बात है, जनता के प्रति जो लगाव राजनीति का हो सकता है वो कितना कम था, अब फिर मैं राजनीतिक पार्टियों से मत जुड़िएगा, अगर आज ये हो रहा है तो यह आज भी गलत ही होगा, कल होगा तब भी गलत ही होगा। मध्य प्रदेश में और वहाँ के जो मंत्रीगण थे, उस व्यक्ति को जो उस कंपनी का ऑनर था उसको एयरपोर्ट छोड़ने गए, क्योंकि डर था कि जनता घेर के लिंचिंग की तरह कहीं मार ना दे, और उसको केंद्रीय मंत्रिमंडल ने मिलकर के फिर यूएस पहुंचवाया। अभी वो हालांकि जीवित है, शांति से जी रहे हैं एक रिहायशी इलाके में, लेकिन जितने मानव की जान गई, कई लोग अंधे हो गए। अभी तक लोगों को सरकार ने पूरी तरह से मुआवजा तक नहीं दिया गया है और हम 2021 में हैं। इतना बड़ा नकारात्मक सौदा, अभी हम फंसे हुए हैं कि इकोनॉमी का डिसइन्वेस्टमेंट हो रहा है वगैरह वगैरह, इस पर ध्यान देने की आवश्यकता जरूर है कि कम से कम मौत के सौदागर की तरह कोई सौदा तो ना ही हो। तो मिथाइल आइसोनेट का ये लगभग 45 टन रिसाव हुआ था, और 45 टन तो बहुत दूर की बात है, यदि एक टन का रिसाव भी हो जाए तो एक आध लाख आदमी के लिए वो पर्याप्त है। और इसकी सबसे बड़ी समस्या क्या है, यदि हवा में मिल गया तो जिस हवा या वायु को अब सांस में हम सांस के रूप में लेते हैं, वो जाते ही हमें मृत कर देगा, मार देगा, अर्थात हम कुछ कर ही नहीं सकते। मिनिमम जो उसका प्रभाव था वो ये था कि अंधे हो गए या किडनी फेल्योर जैसी समस्याएं भी आ गई। उसमें एक वकील का भी नाम आता है, महिला लॉयर थी वो, वो काफ़ी लंबे समय तक केस लड़ी, हालांकि अंततः उनका भी हौसला पस्त हो गया और किडनी फेल्योर से उनका देहांत हो गया। उस पर सीरियस भी बने हैं, लेकिन फिर भी सरकार ने सुध नहीं ली, ये बहुत दुखद है। अब एनीवे थोड़ा सा जो प्रोसेस है डेमोक्रेसी का, लोकतंत्र का, इसलिए मैंने कोरिलेट करके थोड़ा डिटेल बता दिया। मिथाइल आइसोनाइट का रिसाव हुआ था दिसंबर चौरासी में, दिसंबर चौरासी में, ये 25 दिसंबर को ऐसे घटा था, लगभग 45 टन का रिसाव हुआ था। ये कीटनाशक कंपनी के फैक्ट्री में हुआ था, भोपाल में फैक्ट्री लगाई गई थी। तो इसका उत्तर है ए। चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। अब देखो इस पे तो नहीं पूछेगा, लेकिन हाँ ये हो सकता है मिथाइल आइसोसनाइट या आइसोसनेट किस चीज में यूज होता है, ये आपको जानना चाहिए। तो कीटनाशक या बहुत सीमित रूप से रासायनिक उर्वरक में इसका यूज नहीं होता, कीटनाशक या पेस्टिसाइड जिसको इंग्लिश से बोलते हैं उसमें इसका खुलेआम यूज़ होता है, और पेंट उद्योग में इसका यूज़ होता है। तो थोड़ा बहुत जो इसके यूजेस हैं उसको ज़रूर आप ध्यान रखिए, है ना। चलते अगले प्रश्न की ओर। तो जो अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा सुमेलित नहीं है? देखो कार्बन डाइऑक्साइड, तो कार्बन डाइऑक्साइड का fifty percent, fifty percent C O two, fifty percent C O two कोयला आधारित, कोयला आधारित या कोयला आधारित से तो एसिड रेन भी कंसर्न हो जाएगा। सिंपल 50% या मोर देन 50% CO2 इसी थर्मल पावर स्टेशन से निकलता है, थर्मल पावर स्टेशन से निकलता है। तो ये तो बिल्कुल सुमेलित है, इसमें कोई डाउट ही नहीं है। क्लोरोफ्लोरोकार्बन ऑटोमोबाइल, देखो क्लोरोफ्लोरोकार्बन जो होता है वो यहाँ सुमेलित नहीं है, वैसे ऑप्शन और भी हम लोग देखेंगे। ये होता है एसी से, हालांकि अब एसी में इसका विकल्प दूसरा हाइड्रोकार्बन गैस आ रहा है। एसी, फ्रिज, इनसे ये ज़्यादा संबंधित होता है क्लोरोफ्लोरोकार्बन, और कुछ सीमित रूप से ज्वालामुखी से भी। तो ये पूरी तरह से सुमेलित नहीं है। नाइट्रस ऑक्साइड जलमग्न धान खेत से, देखो धान के खेती से आखिर नाइट्रोजन क्यों घटता है मिट्टी में? क्योंकि जहां भी जलमग्न खेत होगा और धान की खेती होगी ना, तो मिट्टी का फिक्स नाइट्रोजन कुछ धान का पौधा शक करता है और कुछ चला जाता है वायुमंडल में। अर्थात धान की खेती से 90% और मोर देन नाइट्रॉक्स ऑक्साइड धान के खेत से ही, अगर मिट्टी से वायुमंडल की बात करें तो चला जाता है, मृदा से वायुमंडल में। इसको कहते हैं नाइट्रोजन फिक्सेशन। और फिर कई लिग्यूमिनस पौधे होते हैं जिसको कहते हैं फलीदार, जैसे सेम, बीन्स, राजमा, दलहन, ये वायुमंडल में उपलब्ध नाइट्रोजन को मिट्टी में फिक्स करते हैं। Again that is called nitrogen fixation. या कुछ ऐसे बैक्टीरिया जैसे राइबोजियम, राइबोजियम भी वायुमंडल के नाइट्रोजन को मिट्टी में फिक्स करता है, तो मिट्टी की उत्पादक क्षमता बढ़ जाती है। तो यहाँ पे नाइट्रोक्स ऑक्साइड जलमग्न धान के खेत से होता है। और सल्फर डाइऑक्साइड, देखो सल्फ्यूरिक एसिड जब भी निकलेगा या सल्फर डाइऑक्साइड जो बोलते हैं एच टू ओ, ये कभी भी आप जब किसी भी चीज को जलाओगे तो कार्बन डाइऑक्साइड के साथ साथ ये भी निकलेगा। और खास करके जो ईंट के भट्ठे होते हैं, ईंट के भट्ठे में तो जो भी ईंधन यूज़ किया जाता है, लकड़ी या कोयला में यूज़ किया जाता है, तो कोयला जब भी आप जलाओगे, जो एसिड रेन होता है सी ओ टू के साथ साथ सल्फ्यूरिक चाहे सल्फर डाइऑक्साइड भी होता है उसमें, उससे एसिड रेन होता है। तो कोयले के भट्ठे में, कोयले से जो ईंट के भट्ठे को या ईंट बनाया जाता है उसमें उसमें कोयले का यूज़ होता है, वो सल्फ्यूरिक एसिड को निकालेगा ही कोयला से, तो एच टू ओ अर्थात सल्फर डाइऑक्साइड निकलेगा ही निकलेगा। यानी सुमेलित नहीं है में ये पहले से मुझे लगता है विद्यार्थियों को पता होगा। क्लोरोफ्लोरोकार्बन गैस, एसी फ्रिज और इसके साथ साथ कुछ और भी इक्विपमेंट्स हैं, परंतु एसी फ्रिज सबसे प्रमुख है, तो ऑटोमोबाइल से ये नहीं कंसर्न है। ठीक है, तो इसका उत्तर हो जाएगा बी। चलते हैं अगले प्रश्न की ओर।
तो जो अगला प्रश्न है, हवा में तैरते हुए श्वसनीय सूक्ष्म कणों का आकार होता है। देखो ये फिजिक्स का प्रश्न है, वैसे इन्वायरमेंट से कंसर्न है, मैं बता भी दे रहा हूँ। बेसिकली जैसे आप वोल्केनो पढ़ेंगे तो वोल्केनो में एक होता है एस, राख। राख का जो आकार होता है 0.5 मिलीमीटर से छोटा होता है, लेकिन 0.5 मिलीमीटर मिट्टी के आकार के आसपास का होता है, या उसे थोड़ा और छोटा कह ले, काली मिट्टी का आकार भी 0.3 मिलीमीटर के आसपास का होता है, उसी के आसपास के आकार का होता है एस, अर्थात राख। राख की तरह ही होता है काली मिट्टी। लेकिन ज्वालामुखी के वे टुकड़े जो राख से भी छोटे होते हैं उनको कहते हैं टफ, अर्थात वो 0.1 मिलीमीटर से भी छोटे होते हैं। ध्यान रखिएगा 0.1 से, इसीलिए वो वायु में तैरते हैं। और यहां पे क्वेश्चन का किया जा रहा है कि वायु में, हवा में तैरते हुए तैरते हुए श्वसनीय सूक्ष्म कणों का जो आकार होता है, तो जनरली जो तैरते हैं और सांस की प्रक्रिया में जाते हैं, चूंकि जो टफ होता है वो थोड़ा ऊपर होता है और वर्षा के साथ नीचे आता है, तो उसका आकार जनरली होता है 5 माइक्रोन से कम। 5 इसको माइक्रोन ऐसे लिखा जाता है, यहाँ लिखा ही हुआ है, 5 माइक्रोन मीटर से कम होता है। यही इसका उत्तर हो जाएगा। अब ये तथ्य सिंपली आपको याद कर लेना होता है कि कितने छोटे, या जैसे मिट्टी का ही है या वर्षा जल है, तो ये मैं क्लास में अक्सर बताता हूँ कि वर्षा यानी रेन की जो जल बूंदें होती हैं वो 1 से 2 मिलीमीटर के बीच की होती हैं। जब आप बूंदा बूंदी देखते हैं ड्रिजल, तो 1 से 0.5 मिलीमीटर के बीच होती हैं। और जो फुहार की जल होती है, फुहार वाला, वो 0.5 मिलीमीटर से भी छोटा होता है, इसे वो लहरदार होकर के आता है। और वर्षा जल को तीन हर तीन भागों में बांटते हैं, जिसका आधार होता है वर्षा के जल बूंदों का आकार। वैसे ही मिट्टी का भी होता है, जैसे बालू, तो बालू का आकार प्रायः 1.5 या 2 मिलीमीटर से बड़ा होता है। इसके अलावा बालू के बाद आते हैं क्ले पर, तो क्ले जो होगा यानी जलोढ़ मिट्टी जो होगी वो अर्धबलुई होती है और दोमट मिट्टी इसको बोलते हैं, जैसे इलाहाबाद या प्रयागराज के आसपास जो पाई जाती है, उसका आकार होता है 1 मिलीमीटर से लेकर के 0.5 मिलीमीटर। सबसे महीन कण होते हैं काली मिट्टी के और राख से थोड़ा बड़ा होता है जो 0.3 मिलीमीटर तक के होते हैं, और राख होता है 0.1 मिलीमीटर का। उससे छोटा होगा तो टफ हो जाएगा, और उससे भी छोटा होगा जो श्वसन की प्रक्रिया में शामिल होता है वो हार्मफुल बहुत ज़्यादा होता है। उसी के विषय में किया जा रहा है क्वेश्चन, तो वो होगा 5 माइक्रोन से छोटा। चलते अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है, नीचे के वक्तव्यों को देखिए। देखिए कथन और कारण का जो प्रश्न है उसके लिए कई वीडियोस जो प्रश्नों को मैंने एक्सप्लेन किया है तो उसमें बनाने के तकनीकी को मैंने उसमें डिस्कस किया है।
तो बार बार दोहराव हो, इससे बेहतर हो कि उन वीडियोस को आप देखिए और बड़े सरलता के साथ उसमें मैंने डिटेल में समझाया है दस मिनट समय लेकर के कि कथन कारण अर्थात एसर्शन और रीजनिंग के प्रश्नों को किस प्रकार से हम सरलता या सहजता से बना सकते हैं। और कई बार तथ्य कम होने पर भी, यानी एग्जैक्टली सूचना नहीं होने पर भी वो प्रश्न इसलिए बन जाते हैं कि बनाने की तकनीकी आपको पता है। ठीक है, तो ओवरऑल उस वीडियो को आप देखिए, यानी 2019 का वीडियो, 18 का वीडियो, इन सब में मैंने एक्सप्लेन किया है, यहाँ एक्सप्लेन नहीं करते। भारत में जलवायु परिवर्तन से सामाजिक तनाव बढ़ रहा है। अब देखो यहाँ पे दो तथ्य है, सामाजिक तनाव में वृद्धि हो रही है, दोनों को मैं शामिल करके देता हूं। सामाजिक तनाव में वृद्धि हो रही है भाई, सोशल जो कंफ्लिक्ट है, टेंशन है, कंफ्लिक्ट नहीं टेंशन, वो बढ़ रहा है। तो क्या जो फिजिकल चेंजेस हो रहे हैं पृथ्वी के पर्यावरण में, उससे सोशल जो हमारा स्ट्रक्चर है, फैब्रिकेशन है, बनावट है, हमारा ताना बाना है, क्या वो प्रभावित होता है? कैसे होता है? देखो, भारत में जलवायु परिवर्तन, भारत हो या विश्व, सब जगह अब जलवायु परिवर्तन से सामाजिक तनाव बढ़ रहा है। एक स्टेटमेंट है, सही है गलत आप सोचिए, तब तक बताते हैं आपको। दूसरा कारण है मौसम की चरम दशा की बारंबारता, चरम दशा की बारंबारता एवं तीव्रता से खाद्य सुरक्षा पर गंभीर प्रभाव पड़ेंगे। अब यहां पर बहुत हद तक क्लियर कर दिया गया कि देखो है क्या, एक चेन बनाते हैं, जैसे पॉवर्टी का एक विशेष साइकिल होता है ना, वो चेन कैसे बनेगा। सबसे पहले सपोज करो जलवायु, यानी एक नया पेज लेते हैं। सबसे पहले हुआ भूमंडलीय तापन, भूमंडलीय तापन। अब देखो भूमंडलीय तापन से पूरे पृथ्वी का, ग्लोब का वायुमंडलीय तापमान बढ़ रहा है। जब तापमान बढ़ेगा तो वाष्पीकरण ज़्यादा होगा, भार की भिन्नता ज़्यादा होगी, ताप ज़्यादा भार कम, तो जो ग्रेडियंट है, प्रेशर ग्रेडियंट, वो भी बढ़ेगा। इसमें चर्चा कर दे रहा हूँ, बाकी आप फाउंडेशन क्लास में जब क्लासेस करेंगे तो बहुत डिटेल में आपको पढ़ाया जाएगा, समझाया जाएगा और आपको तैयार किया जाएगा। तो भूमंडलीय तापन से जो प्रभाव है वो क्या है? पहला इसका प्रभाव आएगा, तापमान बढ़ेगा तो आर्द्रता में वृद्धि, आर्द्रता में वृद्धि, इवन वर्षा, लेकिन वर्षा के गहनता में वृद्धि बहुत ज़्यादा खतरनाक होगी, गहनता एवं मात्रा दोनों में, मात्रा में वृद्धि, तो मात्रा में वृद्धि तो चल जाएगा, लेकिन गहनता का मतलब हुआ बादल का फटना, ये तो किसी भी परिस्थिति में हानि होगा ना। जैसे किसी को खाना कम मिल रहा है तो काम चल रहा है, लेकिन उसको एक दिन में कहा जाए कि सौ पूड़ी खाओ वरना गोली मार देंगे, तो या तो खाते खाते मरेगा या गोली से मरेगा। सौ नहीं उसको पाँच सौ कर दो, क्योंकि इलाहाबाद में, प्रयागराज में कई लोग ऐसे हैं जो सौ डेढ़ सौ पूड़ी भी चाँप देंगे। तो ओवरऑल आर्द्रता में वृद्धि, वर्षा के गहनता में वृद्धि, मात्रा में वृद्धि, वायु दाब, वायु दाब की प्रवणता में वृद्धि, इसके कारण क्या होगा? वायु की गति में वृद्धि। अब वायु की गति बढ़ गई तो ये आंधी हो गया, तूफान हो गया। तो ये सब एक सिंपल प्रभाव मैंने लिख दिया जो किसी परिस्थिति में कृषि की प्रक्रिया को प्रमोट नहीं करेगा, कृषि की प्रक्रिया को हानि करेगा, फसलों को हमेशा हानि करेगा। अब इस जल भूमंडलीय तापन की वजह से जलवायु परिवर्तन होगा, जलवायु परिवर्तन होगा। अब देखो इसके ओवरऑल प्रभाव को देखा जाए, इसके ओवरऑल प्रभाव को देखा जाए तो कृषि की प्रक्रिया, कृषि पर नकारात्मक प्रभाव है, कृषि पर नकारात्मक प्रभाव है। कृषि पर ही नहीं, पशुपालन पर, मत्स्यन पर, सब पर पड़ेगा। जब चक्रवातों की गति तेज हो जाएगी, वर्षा ज़्यादा विनाशकारी हो जाएगी, तो मानवीय समुदाय, खासकर जो तटीय प्रदेश के मछुआरे हैं, वो जल्दी सुभेद्य हो जाएंगे, आपदाग्रस्त हो जाएंगे, तो मछली मत्स्यन पर भी इसका असर पड़ेगा, उनकी इकॉनमी पर पड़ेगा, और उनकी इकॉनमी में पड़ा तो फूड सिक्योरिटी अपने आप केंद्र में आ जाएगा। तो जलवायु परिवर्तन, इस जलवायु परिवर्तन का पूरा का पूरा नकारात्मक असर कृषि पर पड़ेगा। और जब कृषि पर पड़ेगा तो फिर ये प्रति व्यक्ति आय पर पड़ेगा, प्रति व्यक्ति आय पर पड़ेगा। तो प्रति व्यक्ति आय अपने आप खाद्य सुरक्षा से संबंधित हो जाएगा, खाद्य सुरक्षा के को समस्याग्रस्त कर देगा। अब आप जोड़ के देखिए, यहां तक कि यदि कृषि की कुल उत्पादकता घटेगी तो सरकार के लिए भी, कल्याणकारी राज्य वाले सरकार के लिए भी ये मुश्किल हो जाएगा कि सभी को खाद्य सुरक्षा प्रदान किया जाए। प्रति व्यक्ति आय घटेगा तो गुणात्मकता यानी परचेजिंग कैपेसिटी घटेगा, इकॉनमी से डिप्राइव्ड होगा। यानी ओवरऑल भूमंडलीय तापन केवल एक वैश्विक भौतिक घटना नहीं है, इसका सीधा प्रभाव समाज पर है। और यहाँ तक कि आप देखिए, जैसे गर्मी की ऋतु जब धान की फसल ही होती है, यानी जुलाई से लेकर के अक्टूबर तक, तापमान चला जा रहा है अड़तालीस डिग्री, उनचास डिग्री, कई जगहों पे पचास पहुंच जा रहा है। और सामान्य तौर पे जो विज्ञान का कहना है कि उनचास डिग्री सेल्सियस से यदि तापमान अधिक होता है तो मानव मस्तिष्क सामान्य प्रक्रिया से कार्य नहीं करता, वो कभी फीट खाकर गिर सकता है। ये तो जीवटता है उत्तर भारत के लोगों का कि इसलिए जीवित भी हैं और बढ़िया से कार्य भी कर रहे हैं। कोविड नाइन्टीन के विषय में भी कहा जा रहा है कि भारत में जितना एंटीजन है विश्व में और कहीं शायद ही हो। चीन में तो खैर मान लीजिए चमगादड़ वगैरह खाते ही हैं सब। तो ओवरऑल आप देखिएगा तो जलवायु परिवर्तन, प्रति व्यक्ति आय में कमी और इससे खाद्य सुरक्षा, तो भाई तनाव आएगा ना। जैसे आप ही अब सोचिए, अभी आप तैयारी कर रहे हैं, आज से 20 साल पहले के जो तैयारी करते थे, अधिकतम तापमान 44 और न्यूनतम तापमान 5। अब न्यूनतम जा रहा है 0.5 प्रयागराज का, अधिकतम जा रहा है 49, और 44-45 के बाद 0.2 डिग्री सेल्सियस भी बढ़ता है ना, 0.2 डिग्री, तो चिलचिलाहट बढ़ता है, तनाव बढ़ता है, रिएक्शंस बड़े नेगेटिव होने लगते हैं, रिस्पॉन्सेज जिसको बोलते हैं। तो चूंकि सीवियर हो रहा है, फिर 5 से भी कम होगा 1 या फिर 0.5, 0.3, वो भी बड़ा सीवियर होता जाएगा। तो ओवरऑल ये सीवियरिटी बढ़ रहा है बिकॉज ऑफ ग्लोबल वार्मिंग। तो भूमंडलीय तापन से खाद्य सुरक्षा पर गंभीर असर पड़ेगा, और जब खाद्य सुरक्षा पर गंभीर असर पड़ेगा तो सामाजिक तनाव अपने आप हो जाएगा। और यहाँ पे बहुत ज़्यादा धन धान्य वाले लोग कम हैं, जो अभी भी हैंड टू माउथ वाले हैं, अर्थात रोज़ का काम करते हैं, रोज़ खाते हैं। रोज़ खाने का मतलब रोज़ तो सब कोई खाना खाता है, मतलब एवरी डे जब वो काम करते हैं तभी वो खाना खा पाते हैं। जिस दिन काम नहीं मिलता समस्याएं आती हैं। और जलवायु परिवर्तन से मौसम का या ऋतु का सिविरिटी बढ़ रहा है, अर्थात जो बहुत समस्याग्रस्त प्रकार का मौसम है वो बढ़ता जा रहा है, जो रोज़ कमाने और रोज़ खाने वालों के लिए खाद्य सुरक्षा पर एक प्रश्न चिन्ह लगा रहा है, और वो प्रश्न चिन्ह सामाजिक तनाव को बढ़ाएगा। तो अब समझ में आता है कि खाद्य सुरक्षा पर यानी चरम दशा, देखो बहुत क्लियरली लिख रहा है चरम दशाएं, जैसे तापमान हो जाए 0.5 डिग्री सेल्सियस, तो भाई उस समय जो अमरूद बेचने वाला, पानीपुरी बेचने वाला प्रयागराज या लखनऊ में ही निकलते थे, उनके लिए बेचारे ठंड से मरते हैं। दूसरा 0.5 या 2 डिग्री सेल्सियस में, हालांकि रात्रि को ही होता है, दिन में मान लो 5 डिग्री ही है, तो तुम्हें पानी पूरी खाने की इच्छा कम होगी, या होगी तो तुम्हें ज़्यादा स्नेह लगेगा, रजाई में घुसे हुए उसी में घुसे रहो। अभी किताब को भी थोड़ा छोड़ते हैं, इस साल नहीं तो अगले साल तो हो ही जाएगा, कुंभ का मेला थोड़ी तो 4 साल पे आएगा, प्रत्येक साल पीसीएस का परीक्षा आएगा। तो हंसी मजाक में वैसे मैंने कह दिया, लेकिन आप सोच के देखिए कि चाय पीने की तलब तो बढ़ती है ठंडे के साथ साथ या गर्मी के साथ साथ, जो मौसम का, ऋतु का कुछ कंसर्न डिमांड होता है वो बढ़ता है। लेकिन सिविरिटी के समय जैसे तापमान 49 डिग्री सेल्सियस हो जाए, शाम का तापमान यदि 42 डिग्री सेल्सियस हो, जो प्रयागराज में आजकल रहता है, उस समय आप बाहर निकलना थोड़े, मतलब आदत हो गई है निकलना, मित्रों से मिलना, घूमना, गप मारना तो अलग बात है, 10 मिनट आधा घंटा गए, लेकिन पसीने से परेशान रहते हैं आप। उस केस में यानी जब मौसम सुहाना होता है तो बैठकी 2 घंटा हो, तो इस प्रक्रिया में बैठकी आधा घंटा ज़्यादा नहीं होता, या कम से कम पढ़ाई तो नहीं होती। तो finally that severity of the season might be concern with the weather creating lots of tensions and finally concern with agriculture and all the economic sectors of the nation India. और वो मतलब भारत के अर्थव्यवस्था के प्रत्येक सेक्टर को जब प्रभावित कर रहा है कृषि के साथ साथ, तो सामाजिक, सामाजिक तनाव अर्थात सोशल टेंशन तो बढ़ाएगा ही बढ़ाएगा। तो आर ए की व्याख्या करता है, इसलिए उत्तर हो जाएगा ए, उत्तर हो जाएगा ए। ठीक है, अब इसको आप समझ गए होंगे। इसलिए टॉपिक्स को केवल आप कंटेंट के तौर पर मत पढ़िए, उसके लिंकेजेस को भी समझिए, तब यहाँ मेंस भी आपका क्लियर हो जाएगा। ये प्रश्न मुख्य परीक्षा का भी हो सकता है कि क्या जलवायु परिवर्तन भारत में खाद्य सुरक्षा को ला सकता है, क्या जलवायु परिवर्तन भारत में गंभीर सामाजिक तनाव उत्पन्न कर सकता है या कर रहा है। सोच के देखिए। तो you must have good logics behind the content. चलते अगले प्रश्न की ओर। तो अगला प्रश्न है, अधोलिखित मतलब नीचे दिए हुए कौन से जीव से जैव मंडल तक जैविक संगठन का सही क्रम है। देखो सिंपल है, ओडम ने एक मॉडल दिया था। ओडम एक बहुत बड़े इकोलॉजी के विद्वान हैं, उन्होंने एक मॉडल दिया है बायोलॉजिकल स्पेक्ट्रम चार्ट, और उस बायोलॉजिकल स्पेक्ट्रम चार्ट को उन्होंने बहुत डिटेल में एक्सप्लेन भी करा है। उसकी प्रक्रिया में उन्होंने जीन से प्रारंभ किया है, जीन से लेकर के वो हर चीज़ पे चलते हैं। तो जैसे उन्होंने, उनका कहना है कि हम अगर टॉप से चलें बॉटम की ओर, सही क्रम क्या है, जनसंख्या समुदाय, जनसंख्या पारिस्थितिकी तंत्र समुदाय भूदृश्य, भूदृश्य समुदाय, भूदृश्य तो वैसे ही डाल दिया गया है, जनसंख्या समुदाय पारिस्थितिकी तंत्र, जनसंख्या समुदाय और पारिस्थितिकी तंत्र, इसके ऊपर हो जाएगा बायोम। और यानी आप ध्यान से देखोगे तो सबसे पहले उन्होंने कहा था जीन, जीन से बनते हैं कोशिका ही हो गया, जहाँ कोशिका सेल, कोशिका के बाद उन्होंने कहा बनता है उत्तक, उत्तकों से मिलकर बनता है अंग, अंग से मिलकर बनता है अंगतंत्र, अंगतंत्र ये सब ऑप्शन में नहीं है वैसे, अंगतंत्र से मिलकर के बनता है शरीर, यानी शरीर का मतलब हो यहां पर एक जीव या जंतु आ गया। शरीर से एक वृक्ष पूरा हो सकता है, या हम या आप इंडिविजुअल एक शरीर या एक जंतु के तौर पर तो आ ही गए। आ रहा समझ में? शरीर के बाद होगा ऑप्शन में जनसंख्या, जनसंख्या, जनसंख्या के बाद होगा समुदाय, कम्युनिटी, उसके बाद होगा पारिस्थितिकी तंत्र, पारिस्थितिकी तंत्र के बाद होगा बायोम, और बायोम के बाद होगा बायोस्फीयर अर्थात जैवमंडल। इसी में इस कंसेप्ट को देखो ध्यान से, ये ओडम का कंसेप्ट है, ऊपर से नीचे या नीचे से ऊपर, नीचे से ऊपर या ऊपर से नीचे। तो सबसे पहले क्या होता है, जैवमंडल। पूरे पृथ्वी के जीवीय समुदाय को या पूरे पृथ्वी को हम चार मंडलों में बांटते हैं। स्थल मंडल जो भूपृष्ठ से संबंधित है, वायुमंडल जो गैसीय आवरण संबंधित है, जलमंडल जो समुद्र विज्ञान संबंधित है, और तीनों के मिलने से, तीनों के संपर्क से जिस मंडल का विकास हुआ उसको कहते हैं जैवमंडल, बायोस्फीयर। तो पूरे पृथ्वी का जो जैवमंडल है बायोस्फीयर, वो सबसे बड़ा हो गया। उसमें कई प्रकार के बायोम होते हैं। यानी जैसे सपोज कीजिए पूरे पृथ्वी के अगर मॉडल को हम लें तो ये हो जाएगा एटमॉस्फेयर, या थोड़ा इसको बड़ा बना देते हैं ताकि आपको बढ़िया समझ में आए। ये जैसे होगा, ऐसे तीन को लेते हैं हम लोग, ये जैसे हो जाता है वायुमंडल अर्थात एटमॉस्फेयर, एटमॉस्फेयर। यहाँ पे रखते हैं स्थल मंडल अर्थात लिथोस्फीयर। इसी का संबंध होता है भू आकृति विज्ञान से, ये हो जाता है जलवायु विज्ञान से, और ये हो जाता है हाइड्रोस्फीयर, हाइड्रोस्फीयर अर्थात जलमंडल। यही पृथ्वी के तीन मंडल हैं और तीनों मंडलों के मिलने से जिस मंडल का विकास होता है उसे हम कहते हैं जैवमंडल अर्थात बायोस्फीयर, जैवमंडल अर्थात बायोस्फीयर। यानी पूरे पृथ्वी के जीवीय समुदाय का जो क्षेत्र है उसको बोलते हैं बायोस्फीयर। तो सबसे पहले क्या हो जाएगा, जैवमंडल, जैवमंडल। अब इस जैवमंडल को यदि हम छोटा करेंगे तो बनेगा बायोम। बायोम जैसे अब आप ले लीजिए विषुवतीय बायोम, विषुवतीय बायोम, टुंड्रा बायोम, मानसूनी बायोम। बेसिकली जो जीसी लियोंग का मानसूनी बायोम, जीसी लियोंग का जो ग्यारह चैप्टर अक्सर मैं क्लास में पढ़ाता हूँ जो चार्ट के साथ है, विषुवतीय बायोम, मानसूनी बायोम, सवाना बायोम, भूमध्यसागरीय बायोम, पश्चिमी यूरोपीय बायोम, साइबेरियाई बायोम, लॉरेंशियाई बायोम, है ना, वो इसमें आ जाएगा। सबको मिला दिए ग्यारह को तो बन गया बायोस्फीयर, उसमें से बांटे तो बायोम, है ना, और बायोम के बाद जो बटेगा वो यहां मैंने लिख दिया है पारिस्थितिकी तंत्र समुदाय जनसंख्या, पारिस्थितिकी तंत्र, फिर बनता है कम्युनिटी समुदाय, और इससे छोटा हो जाता है जनसंख्या। फिर जनसंख्या को छोटा करेंगे तो एक जंतु आएगा, एक मानव भी आ सकता है। और फिर जो हमने आपको तंत्र बताया था, जीन से शुरू किया था, ये पूरा का पूरा ओडम का एक मॉडल है। ऊर्जा से जब अंतराकर्षण होता है तो पूरे इस पारिस्थितिकी प्रदेश से लेकर के बायोम और बायोस्फीयर का निर्माण होता है। ओडम का जो मॉडल है वो यही है। तो ओवरऑल आप देखिएगा यहाँ पे तो जीन, कोशिका, उत्तक, अंग, अंगतंत्र, शरीर, जनसंख्या, समुदाय और पारिस्थितिकी तंत्र, तो इस पर से मैच कीजिएगा आगे बढ़ते हुए तो ऑप्शन हो जाएगा सी, अर्थात जनसंख्या, समुदाय, population, community and ecological system. भूदृश्य बेसिकली इससे कंसर्न नहीं है। भूदृश्य को या तो आपको पहले रख देना होगा या बाद में रख देना होगा। तो भूदृश्य पहले है भी, तो समुदाय के बाद पारिस्थितिकी तंत्र आ रहा है और जनसंख्या उसके बाद आ रहा है, ये मैच नहीं कर रहा है। तो अगर हम छोटे से बड़े की ओर चलें तो पहले हो जाएगा जनसंख्या, फिर आएगा समुदाय और फिर आएगा पारिस्थितिकी तंत्र। देखिए यहाँ पर जनसंख्या, जनसंख्या इससे बड़ा जब मिलाएंगे तो समुदाय बनेगा कम्युनिटी, इससे बड़ा इकोलॉजिकल सिस्टम, इससे बड़ा बायोम, और विश्व के सारे ग्यारहों बायोम को जब मिला देंगे तो बन जाएगा बायोस्फीयर अर्थात जैवमंडल। ये भी पूरा का पूरा कंसेप्चुअल है। और मैं यहाँ तक बता दूं, कई विद्यार्थी ऐसा कहते हैं कि सर ओडम का ये मॉडल क्या पीटी के लिए महत्वपूर्ण होगा? अब आप सोच के देखिए, क्योंकि ओडम ने जो बायोलॉजिकल स्पेक्ट्रम चार्ट दिया है, हालांकि ये बायोलॉजी कंसर्न है, आइकोलॉजी से जैसे इकोलॉजी का विकास हुआ है उस पूरे प्रक्रिया से लेकर के किसी प्रदेश में पारिस्थितिकी तंत्र का विकास किस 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 प्रकार से होता है, उन्होंने कहा है जीन से। और जो जीव जैविक विविधता है, बायोडाइवर्सिटी है, वो जीन से ही प्रारंभ होता है। अर्थात जन्नीक यानी जीन आधारित जो विविधता है बायोडाइवर्सिटी में, उसे ही हम अल्फा विविधता कहते हैं। और किसी भी क्षेत्र में, अब इसका तकनीकी परिभाषा जो बायोलॉजी की पुस्तक में है ट्वेल्थ क्लास में, वो ये है, किसी भी पारिस्थितिक प्रदेश में जो पशु या जंतुओं के विस्थापन का दर है वही अल्फा विविधता। ये आपको शायद समझ में नहीं आया होगा, लेकिन ये विस्थापन का दर का मतलब होता है जो परिवर्तन का पैटर्न है, और जंतुओं में परिवर्तन या वनस्पतियों में परिवर्तन का आधार जो है वो जीन है, जो कि जीन ही कैरेक्टरिस्टिक्स को कैरी करता है, जिसके अध्ययन को कहते हैं जेनेटिक्स, है ना। तो ओवरऑल इसका उत्तर हो जाएगा सी। तो थोड़ा अगर आप कंसेप्चुअली ऐसे करके चलते हैं तो प्रश्न फिर चाहे जहां से आए और फिर इजी हो जाता है चीज़ों को कैरी करना। मैं आपको ये भी बताना चाहता हूं। चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। तो अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सुमेलित नहीं है? विश्व पर्यावरण दिवस 5 जून को ही होता है, पृथ्वी दिवस 22 अप्रैल को ही होता है, तंबाकू निषेध दिवस ये 5 मई को नहीं होता है। अर्थात जो 31 नंबर प्रश्न है तंबाकू निषेध दिवस, ये 31 मई को होता है, लेकिन ये कंटेंट बेस्ड है। कंटेंट बेस्ड प्रश्नों के लिए कोई 31 मई को होगा। लेकिन ये फिर मैं रिपीट कर दूं, मैंने पहले वीडियो में भी बताया था, 2008 में भी देखिएगा पीटी में, 2008 नहीं 18 में, 2019 के भी UPPCS के पीटी में और 20 के भी UPPCS के पीटी में आप देखिएगा तो जो प्रश्नों का पैटर्न है उसमें विश्व के प्रमुख दिवस से ऐसे कूट मिलाने वाला एक प्रश्न प्राय आता है। तो क्या दिक्कत है उसको याद कर लेते हैं। टोटल मैंने शायद बताया था 22 या 23 ऐसे दिवस हैं, और उसको एवरी डे पहले 5-5 को याद कीजिए, फिर वीक में एक बार उसको रिवाइज कर लीजिए। आप 10 बार ऐसे करके देखिए, फिर हमेशा के लिए आपका एक प्रश्न फिक्स हो गया। और प्रत्येक वर्ष का जब मूल्यांकन करेंगे तो आप देखेंगे इस प्रकार का एक प्रश्न आता है। विद्यार्थी हमेशा यह तय करते हैं कि इसे याद कर लेंगे, परंतु पीटी जब आता है, प्रश्न आ जाता है, तब वो सोचते हैं कर लेंगे, कर नहीं पाते। और हमारा जो यूट्यूब वीडियो का पैटर्न है या यूट्यूब वीडियो के माध्यम से दृष्टि आईएएस जो आप तक संप्रेषित करना चाहती हो, यही कि कई बार आप चीज़ों को समझ जाते हैं तब भी उसे तैयार नहीं कर पाते। तैयार कीजिए, ये चयन में बाधा बन सकता है या चयन में सहयोगी की भूमिका भी निभा सकता है। निर्णय आप पर है, हम उसी अवधारणा को आप तक संप्रेषित कर रहे हैं। तो 31 मई हो जाएगा तंबाकू निषेध दिवस। बाकी ओजोन दिवस 16 दिसंबर सितंबर मैच्ड है, 16 सितंबर 87 से इसको मनाया जा रहा है। आपको याद होगा मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल, मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल जो ओजोन लेयर डिप्लेशन से बचाव के लिए ही स्पेशली आयोजित किया गया था, या जैसे क्योटो प्रोटोकॉल कार्बन ट्रेडिंग से कंसर्न है, इस पर भी प्रश्न हमेशा आता है। चलते अगले प्रश्न की ओर। तो अगला प्रश्न है, हरित गृह प्रभाव से यानी ग्रीन हाउस के इंपैक्ट से वातावरण में निम्नलिखित में से कौन सा परिवर्तन होता है? वायुमंडल में कार्बन डाइऑक्साइड की सांद्रता बढ़ जाती है, वायुमंडल में आर्द्रता बढ़ जाती है, जीवधारियों की संख्या बढ़ जाती है, वायु गति बढ़ जाती है। देखो दो तरीका है, शायद इस क्वेश्चन को UPPCS ने डिलीट कर दिया है वेबसाइट से, क्योंकि जो अवेलेबल ऑप्शंस हैं वो उन ऑप्शंस के अकॉर्डिंगली ग्रीन हाउस इफेक्ट का इम्पैक्ट नहीं दिखता। लेकिन मैं यहाँ बार बार आप लोगों को बताना चाहता हूँ, इसलिए भी क्योंकि आप उसके लिए तैयार होइए, तभी कहते हैं ना कंसेप्चुअली आप मजेंगे, यानी अवधारणा के अंतर्गत कि जो ऑप्शंस है उसमें क्या हो सकता है, बेस्ट अवेलेबल ऑप्शंस में से बेस्ट क्या हो सकता है। कह रहा है हरित गृह प्रभाव, ग्रीन हाउस इफेक्ट क्या है? ग्रीन हाउस इफेक्ट है, इसका सीधा इफेक्ट है भूमंडलीय तापन, यानी ग्रीन गैसों के मात्रा में जो वृद्धि है वो क्या करता है? Global warming. Global warming जलवायु परिवर्तन भी कराएगा, लेकिन अब यहां रुकते हैं, यानी प्रत्यक्ष ना होकर के अप्रत्यक्ष प्रभाव पर चलते हैं। तो हरित गृह प्रभाव की वजह से देखो कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा में वृद्धि जो होती है ये इसी से होता है ग्रीन हाउस इफेक्ट, यानी जो CO2 की मात्रा में वृद्धि है, CO2 की मात्रा में वृद्धि, इससे होता है ग्रीन हाउस इफेक्ट, इससे होता है ग्लोबल वार्मिंग। तो ये तो नहीं होगा, कट गया। वायुमंडल में आर्द्रता बढ़ जाती है, देखो भूमंडलीय तापन होगा तो वायुमंडल में आर्द्रता बढ़ना स्वाभाविक है, क्योंकि वाष्पीकरण ज्यादा होगा। भूमंडलीय तापन यानी तापमान में वृद्धि, तापमान में वृद्धि तो आर्द्रता में वृद्धि। लेकिन एक बात ध्यान रखिएगा, वायुमंडलीय आर्द्रता में वृद्धि के बजाय इसको ज्यादा बेहतर होगा कहना कि जलचक्र की प्रक्रिया थोड़ी तेज हो जाती है। लेकिन हालांकि निष्कर्ष के तौर पर देखा जाए तो वायुमंडलीय आर्द्रता में थोड़ी सी तुलनात्मक रूप से वृद्धि देखी जाती है। दूसरा, जब तापमान बढ़ेगा तो वायु की गति भी बढ़ेगी, यानी ऑप्शन जो डी है और ऑप्शन सी है, इन्हीं में आपको चुनना होगा। और अगर आप हमसे राय लीजिएगा कि सर दोनों में किसको चुना जाए, तो वायु की गति में जो वृद्धि होती है वो प्रत्यक्षतः संबंधित है दाब से, और जो दाब से क्यों, जब तक दाब प्रवणता यानी ये संबंधित है वायुदाब के प्रवणता से, वायुदाब के प्रवणता का मतलब होता है डिफरेंस यानी प्रेशर ग्रेडियंट से, इसलिए ये भी होता है, लेकिन ये सीधे प्रभाव में नहीं है। परंतु वायुमंडल में जो आर्द्रता में वृद्धि होती है वो ताप में वृद्धि से होती है, यानी ये दोनों ऑप्शन बहुत पास पास के हैं। इसके बावजूद अगर इन दोनों में से चुनना होगा तो आप इसको चुनेंगे। क्यों चुनेंगे? क्योंकि वायु दाब या वायु की गति में जो भिन्नता होता है वो वायु दाब के प्रवणता यानी प्रेशर ग्रेडियंट में वृद्धि से होता है। प्रेशर ग्रेडियंट कंसर्न है टेम्परेचर के बढ़ने या घटने से, यानी वायु की गति में भिन्नता का सीधा संबंध भूमंडलीय तापन से नहीं है, अप्रत्यक्ष संबंध है। परंतु जो आर्द्रता में वृद्धि होती है वो वाष्पीकरण संबंधित है और वाष्पीकरण संबंधित है तापमान से। इसलिए अगर ये क्वेश्चन डिलीट नहीं किया जाता तो उपलब्ध ऑप्शंस में से जो सबसे फेवरेबल ऑप्शन आएगा वो आएगा वो आएगा वायुमंडल की आर्द्रता में वृद्धि। हालांकि पीसीएस ने इस प्रश्न को डिलीट कर दिया, लेकिन मान लीजिए डिलीट ना किया जाए तो कई बार आपको लगेगा बिना सिर पैर के पूछ देते हैं। मैंने कहा ना, कुछ प्रश्न होते हैं जो आपके कंटेंट को चेक करने के लिए होते हैं, कुछ प्रश्न होते हैं जो कंसेप्ट को चेक करने के लिए होते हैं, अर्थात तथ्य को चेक करने के लिए, अवधारणा को चेक करने के लिए। कुछ प्रश्न होते हैं जो आपके लॉजिक अर्थात तर्क बुद्धि को चेक करने के लिए होते हैं, आप कितने लॉजिकल हो सकते हैं। कुछ प्रश्न होते हैं जो आपके एटीट्यूड को यानी अभिवृत्ति को चेक करने के लिए होते हैं, और कुछ प्रश्न बाउंसर होते हैं, अर्थात वो केवल तनाव क्रिएट करते हैं। उसका उत्तर आयोग के पास क्या तत्काल कोई भी बैठे तो उत्तर नहीं दे पाएगा, लेकिन तनाव से, अर्थात यदि तत्काल आपको तनाव हुआ तो हो सकता है अगला दो प्रश्न जो आप जानते थे उसका परफॉर्मेंस भी खराब हो सकता है। ऐसे प्रश्न का एक कॉम्बिनेशन सेट के तौर पे आता है आपके सामने। और प्रशासक का मतलब क्या होता है? तनाव को भी आप कोप अप करने में, यानी उसको साम्यता बिठाने में उससे आप सक्षम व्यक्ति होंगे, है ना। तो चलते अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किसे वायुमंडल के प्राकृतिक संतुलन के लिए कार्बन डाइऑक्साइड की उपयुक्त सांद्रता मानी जाती है? देखो, इसमें सबसे बढ़िया क्या है, ये कॉन्स्टिट्यूशन के पॉलिटी के क्वेश्चंस में भी आता है कि you must favour harmonious construction, यानी जो है वो अभी के लिए सबसे बेहतर है। संशोधन हो गया तो मान के चलिए संशोधित जो है वो अभी सबसे के लिए सबसे बढ़िया है, सबसे बेहतर है। अर्थात बनाने वाले ना मंदबुद्धि थे, चाहे संविधान बनाने वाले हों या जो अभी जलवायु पर ही अध्ययन कर रहे हों, वो तर्क बुद्धि के साथ, तर्क के साथ चीज़ों को परखते हैं, कंटेंट को जोड़ते हैं और तब जाकर के एक निष्कर्ष निकालते हैं, और उस प्रक्रिया में धीरे धीरे विकास होता रहता है। कई प्रकार के समझौते भी करने पड़ते हैं, बट जो बेस्ट होता है वही सामने आता है। ध्यान रखिएगा, if you are talking about the harmonious construction, 0.03% CO2 का परसेंटेज है। सबसे ज़्यादा नाइट्रोजन है 78%, ऑक्सीजन 21%, आर्गन 0.9 मतलब 1 के आसपास रख लीजिए, और CO2 जो है वो 0.003% है। अर्थात इतने से अगर ध्यान रखिएगा CO2 के इस मात्रा को बढ़ाएंगे तब भी आइस एज आएगा।
और घटाएंगे तब भी आइस एज आएगा, तब भी आइस एज आएगा। अब यही गुत्थी आपको समझ में नहीं आ रहा होगा कि भाई दोनों से कैसे आएगा। देखो, बेसिकली ग्रीन हाउस गैस में सबसे डोमिनेंट है कार्बन डाइऑक्साइड, जो किसी भी चीज़ को जलाते हैं हम या बहुत सारी चीज़ प्रयोग करते हैं तो CO2 मुक्त होता है। ग्रीन गैसेस का मतलब होता है कंप्रेस्ड गैस, शीतल गैसेस, जो कूलेंट गैसेस होती हैं, शीतल गैसें वो डेंस होती हैं, तो लौटने वाले दीर्घ तरंगों को वो लौटने नहीं देती, ट्रैप कर लेती हैं, रोक लेती हैं, जिससे भूमंडलीय तापन बढ़ने लगता है। तो एट फर्स्ट कंसेप्ट कहाँ से आएगा? ग्रीन हाउस गैसेस या green gases. Green gases are creating green house effect. Green house effect is concern with the global warming and global warming is concern with the climatic change. How that could be? जब भी कार्बन की मात्रा बढ़ती है वायुमंडल में तो पहले होता है भूमंडलीय तापन, और बढ़ते बढ़ते वो कन्वर्ट करता है भूमंडलीय शीतलन में, जिसको इंग्लिश में कहते हैं global dimming. And dimming is responsible to bringing the ice age. और जो भूमंडलीय शीतलन है वो हिमयुग को लाने में सक्षम है। अर्थात आप शुरुआत ग्लोबल वार्मिंग से करें या ग्लोबल डिमिंग से करें, कार्बन को बढ़ाकर करें या कार्बन को घटाकर करें, दोनों ही परिस्थितियों में आइस एज आएगा। जलवायु परिवर्तन का एक्सट्रीम माना जाता है इसको, और इसीलिए जलवायु परिवर्तन को सरकती या घिसटती हुई विश्व की सबसे बड़ी आपदा कहते हैं। आप इस कंसेप्ट को देखिए और समझिए। हाँ, ये सब नॉर्मल बुक्स में आपको, नॉर्मल का मतलब होता है एनसीईआरटी या जो बाजार में नोट्स है, आपको अच्छे पुस्तकों को पढ़ना होगा, यूएनडीपी के कई रिपोर्ट्स को पढ़ना होगा, जिसमें बहुत कम, जैसे एक किताब आती है बेलिस एंड स्मिथ की, वो किताब तो पॉलिटिकल साइंस की है, लेकिन बेलिस एंड स्मिथ के किताब में जो पॉलिटिकल, uh, थीरीज एंड ओवरऑल जो, uh, चेंजेस चल रहे हैं वैश्विक स्तर पे, उसको बेलिस एंड स्मिथ लिखा है, हार्वर्ड यूनिवर्सिटी के हैं वो। बेलिस एंड स्मिथ की किताब को आप देखिएगा, सस्टेनेबल डेवलपमेंट उसमें एक चैप्टर है। अब आपको लगेगा कि किताब राजनीतिक विज्ञान की है तो उसमें सस्टेनेबल डेवलपमेंट क्यों आ गया? क्योंकि आज सतत विकास न केवल भूगोल से, न केवल पर्यावरण से, अर्थव्यवस्था, यानी जो आवर कॉमन फ्यूचर का ऑक्सफोर्ड प्रेस ने, अ, मंतव्य रिलीज किया था आवर कॉमन फ्यूचर का, उसमें क्या था? पर्यावरण और विकास दोनों एक ही है। गंगाधर ही शक्तिमान है और शक्तिमान ही गंगाधर है। यानी आप अगर पर्यावरण का क्षरण करते हैं तो विकास की प्रक्रियाएं सीधे तौर पे बाधित होंगी और ग्रोथ रेट घट जाएगा, इसलिए ग्रीन ग्रोथ का कंसेप्ट आया। तो बेलिस एंड स्मिथ ने सतत विकास नामक चैप्टर बहुत शानदार लिखा उस पुस्तक में। तो ऐसे स्तरीय पुस्तकों को आप पढ़ते हैं, और खासकर इस बार के पीसीएस की परीक्षा में 2017 के जो प्रारंभिक परीक्षा है उसमें तो कई प्रश्न ऐसे हैं जो आपको हिंदी में के पुस्तक के या हिंदी माध्यम के पुस्तकों से तो कोई जुड़ाव ही नहीं है, अच्छे पुस्तक जो अंग्रेजी माध्यम के हैं उनसे उठाया गया है। ये अच्छी बात है कि बोर्ड में ऐसे लोग हैं जो इस प्रकार के अवधारणा आधारित प्रश्नों को कर रहे हैं। मुख्य परीक्षा में भी आप देखिए कितने प्रश्न स्तरीय आ रहे हैं। तो 0.03% ही आइडियल होगा। ये मैं इसलिए इंडिकेट करके बता रहा हूं क्योंकि वेबसाइट पे कई लोगों ने डाल दिया है 0.4। ये मेरे समझ से गलत होगा। क्यों गलत होगा मैंने आपको बता दिया। You have to go with harmonious construction. और 0.03% जो है वो अभी से नहीं है, औद्योगिक क्रांति के पहले से, यानी जब मानव शुरू किया था उस समय से इतना ही है। And this is the most idealistic condition जो आइस एज से सबसे दूर का कंडीशन है। यानी जैसे आप शीतलन को लाएंगे या भूमंडलीय तापन को लाएंगे, दोनों परिस्थितियां आइस एज की ओर ले जाती हैं, है ना। Global warming brings global dimming, यानी तापन अपने आप शीतलन को लेके आता है। यानी ये तय है कि पहले तापन बहुत चीज़ों को नष्ट करेगा और फिर शीतलन को लाएगा, और शीतलन लाएगा आइस एज को। इसलिए B is the best answer among all the options. जिन्होंने 0.04% को चयनित किया है वो लॉजिकल आंसर गलत होगा। एनसीईआरटी में भी CO2 के मात्रा को यही दिखाया गया है, सविन सिंह आदि में भी है, आप इसी को फेवर करेंगे। चलते अगले प्रश्न की ओर। तो जो अगला प्रश्न है, जैव विविधता को अधिकतम संकट है, the biodiversity has maximum danger from. ये भी बड़ा कंसेप्चुअल क्वेश्चन है। प्राकृतिक निवास एवं वनस्पतियों के विनाश से, अनुपयुक्त कृषि प्रक्रियाओं से, जलवायु परिवर्तन से, जल प्रदूषण से। देखो एक बात ध्यान रखना, जलवायु परिवर्तन से दीर्घकाल में तो सब कुछ नष्ट हो सकता है, लेकिन सीधे जिसका संबंध हो उससे हम जोड़ते हैं। जल, चूंकि जलवायु परिवर्तन एक प्राकृतिक घटना भी है, आइस एज आता है समाप्त होता है, हालांकि उसको विचलन से जोड़ा गया है। जो यूएनएफसीसीसी का अध्ययन है, अगर वो नेचुरली होता है तो it's climatic variation rather than climatic change, but फिर भी ये एक नेचुरल फिनोमेना है। तो जल प्रदूषण से, अब जल प्रदूषण से जो जैव विविधता का अधिकतम संकट है वो नहीं होगा, अनुपयुक्त कृषि प्रक्रियाओं से इससे हो सकता है, लेकिन अब वनों को इस प्रकार से काट करके, चूंकि कृषि की जो प्रक्रिया है वहाँ जैव विविधता है कहाँ, वहाँ तो मानव निर्मित अर्थात एंथ्रोपोजेनिक बायोडाइवर्सिटी है। अब इस पर आते हैं प्राकृतिक निवास एवं वनस्पतियों का विनाश से, डिस्ट्रक्शन ऑफ नेचुरल हैबिटेट्स है ना, ये मोस्ट डेंजरस है एंड वेजिटेशन। वैसे नेचुरल हैबिटेट्स में वेजिटेशन एंड एनिमल दोनों आ जाते हैं, तो इसका उत्तर हो जाएगा प्राकृतिक निवास एवं वनस्पतियों के विनाश से। ये भी लॉजिकल आंसर है। लॉजिकल जैसे कहा जाता है ना कि जलवायु पर निम्नलिखित में कौन सा कारण पृथ्वी से फाइनली बायोम के साथ साथ पूरे जैवमंडल को ही नष्ट करेगा, तो वो होता जलवायु परिवर्तन। तो प्रश्न का प्रक्रिया भी है, प्रश्न का जो स्वरूप है नेचर, वो भी निर्धारित करता है कि आपका उत्तर में क्या होना चाहिए और क्या नहीं होना चाहिए, है ना।
तो प्राकृतिक निवास एवं वनस्पतियों के विनाश से, हैबिटेट से, निवास का मतलब यहाँ आवास नहीं है, हैबिटेशन से है, अर्थात पशु पक्षी यहाँ तक कि जो वृक्ष समुदाय हैं, घासें हैं, वो उस जलवायु से अपना मैच करते हैं। यानी जो मैक्सिमम ग्रोथ हो सकता है उस जलवायु में, उसको बोलते हैं हैबिटेशन। हैबिट से बना है हैबिटेशन। तो पर्यावरण या पारिस्थितिकी में आवास को हम हैबिटेशन से जोड़ते हैं, ना कि रहने वाले घर से या निवास से, है ना। चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है जीवाश्म में, यह भी बड़ा कंसेप्चुअल अच्छा क्वेश्चन है। निम्नलिखित में से जलवायु परिवर्तन के प्रमुख कारण क्या है? बहुत शानदार क्वेश्चन है ये। जलवायु परिवर्तन यानी क्लाइमेटिक चेंज, जीवाश्म ईंधन का अत्यधिक प्रज्वलन, भाई जीवाश्म ईंधन का जिसमें कि पेट्रोल होगा, डीजल होगा, नेचुरल गैस होगा, कोयला होगा, लकड़ी होगा, सब तो जीवाश्म ईंधन ही है। इनको जलाएंगे तो प्रॉब्लम तो आएगा ना, हाँ या ना? इनको जलाएंगे तो प्रॉब्लम आएगा, तो भाई ये तो होगा ही होगा। चलिए, तेल चालित स्वचालित की संख्या विस्फोटन, इसका इंग्लिश है exploding numbers of automobiles driven by oil, obviously ये भी हो जाएगा। सौर धधक में वृद्धि, इंक्रीजिंग सोलर फ्लेयर्स, इस पे थोड़ा सा मैं डिस्कस आपसे कर लूंगा। अत्यधिक वनोन्मूलन, देखो ये एक दो तीन तो होगा ही होगा, लेकिन चौथा जो है, ये तीसरा जो है ना, एक दो चार तो होगा ही होगा, तीसरा जो है, अब देखो कंफ्यूजन जो लोग कई बार डिटेल में पढ़ते हैं तभी समस्याएं आती हैं। अगर आपने सविंद्र सिंह की पुस्तक पढ़ी है पारिस्थितिकी भूगोल का, पर्यावरण पारिस्थितिकी पे सविंद्र सर की अच्छी पुस्तक है, कुछ मतलब सिक्सटी परसेंट चीज़ें तो फालतू ही उसमें है, जो विद्यार्थियों से, जो तैयारी करने वाले विद्यार्थी हैं या विश्वविद्यालय स्तर पर भी उनकी आवश्यकता नहीं है। फिर भी बहुत सारी चीज़ें सविंद्र सर की पुस्तक में, जो पर्यावरण पारिस्थितिकी की पुस्तक है, बहुत शानदार है, मैं आपको बता दे रहा हूँ क्या है। या डीएस लाल, डीएस लाल में एक चैप्टर है जलवायु, डीएस लाल के जो जलवायु विज्ञान की पुस्तक है उसमें एक चैप्टर है जलवायु परिवर्तन। जलवायु परिवर्तन या रूपा सीरीज का मेड सिंपल फिजिकल ज्योग्राफी, उसमें भी एक टॉपिक है क्लाइमेटिक चेंज। मैं सबका रेफरेंस लेके बता रहा हूं। सविन सिंह की पुस्तक में और रूपा सीरीज की पुस्तक में दिया हुआ है, लेकिन ये यूएन, यूएनडीपी का जो रिपोर्ट है यूएनईपी का, उससे कंसर्न नहीं होगा। मैं बता दे रहा हूं क्या उसमें लिखा हुआ है सविन सिंह की पुस्तक में कि आज से ग्यारह हजार वर्षों के बाद पश्चात जो ध्रुव तारा है, ध्रुव तारा मतलब पोलरिस स्टार, ध्रुव के ऊपर जो तारा होता है उसको बोलते हैं ध्रुव तारा। तो उत्तरी ध्रुव के ऊपर जो तारा है पोल स्टार, इसको हिंदी में कहते हैं ध्रुव तारा, उसका स्थान ले लेगा वेगा तारा। कब लेगा? ग्यारह हजार वर्षों में। और वेगा तारा जब वो स्थान यानी ग्यारह हजार वर्षों के पश्चात ध्रुवीय व्युत्क्रमण की समस्याएं भी आएंगी।
उसी चैप्टर को आप पढ़िएगा जलवायु परिवर्तन सविन सिंह का, तो उसमें लिया हुआ है कि सोलर फ्लेयर्स अर्थात जो सूर्य की चुंबकीय आंधी है जो कोरोना पे स्टार्ट होता है, मतलब जो आठ हज़ार डिग्री सेल्सियस अधिकतम होता है उसको सोलर स्टॉर्म बोलते हैं, और जब चार हज़ार होता है तो ब्लैक स्पॉट्स कहते हैं, और सोलर कोरोना अर्थात सूर्य के सतह का औसत तापमान छह हज़ार डिग्री सेल्सियस है। मैं रिपीट करता हूं, सूर्य के सतह का तापमान छह हज़ार डिग्री सेल्सियस है, उसी को कोरोना कहते हैं। जब वो घटता है तो चार हज़ार हो जाता है तो काला दिखता है, उसे black spot of the sun कहते हैं। और जब वो बढ़ता है तो आठ हज़ार डिग्री सेल्सियस होता है, उसी को कहते हैं सोलर स्टॉर्म। और पृथ्वी पर जलवायु के परिवर्तन की प्रक्रिया से इसका सहसंबंध है, सविन सिंह का यह कहना है। लेकिन रूपा सीरीज का मेड सिंपल पढ़ेंगे, उन्होंने सिंपली लिखा है कि climatic change is not exactly concern with the mechanism of solar flares as well as mechanism of solar storm, because वो पृथ्वी पर जैसे ओजोन लेयर को डिप्लेट करता है, जब भी फ्लेयर्स बनेगा, चुंबकीय आंधी चलेगी तो ओजोन लेयर ज़्यादा डिप्लेट होगा, लेकिन ये तो परम, मतलब परंपरागत कारण है। And climatic change is concern with the anthropogenical causes, यानी वो मानव निर्मित है। तो ओवरऑल जो ये तीनों कारण है ये मानव निर्मित है, और ये कौन सा कारण है? ये प्राकृतिक कारण है। और जलवायु परिवर्तन का संबंध प्राकृतिक कारण जो है, प्राकृतिक कारक जो यूएनएफसीसी का अध्ययन है, यूएनएफसीसीसी क्लाइमेटिक चेंज पर अध्ययन नहीं करता है। उसका कहना है कि प्राकृतिक कारण से जलवायु का विचलन होगा, अर्थात वेरिएशन ऑफ द क्लाइमेट, और अगर वो एंथ्रोपोजेनिक कॉजेज रहा, मानव निर्मित, जिसको इंग्लिश में कहते हैं एंथ्रोपोजेनिक, इसको आप देखेंगे तो ये हो जाएगा जलवायु परिवर्तन। इसलिए मैंने इसको थोड़ा डिटेल में बताया क्योंकि कई विद्यार्थियों ने मुझसे इस मुद्दे पे जानकारी लेनी चाहिए कि सर आपने ही मेंस की परीक्षा में या पीटी की परीक्षा में जो फाउंडेशन कोर्स था बताया था कि सोलर फ्लेयर्स का संबंध जलवायु परिवर्तन की प्रक्रियाओं से हो सकता है, यहाँ तक कि वायुमंडल में गैसीय जो संरचना है उसमें भी परिवर्तन सापेक्षता कर सकता है, कर सकता है नॉट करेगा, चूँकि ओजोन लेयर को डिप्लीट करता है। तो सोलर फ्लेयर्स यदि बढ़ जाए तो ऐसी संभावनाएं बन सकती हैं। लेकिन उन्हीं क्लासेस में मैंने आपसे यह भी डिस्कस किया था स्टूडेंट्स कि यूएनएफसीसीसी का जो शोध है वो ये कहता है कि प्राकृतिक कारणों से जो परिवर्तन होगा that will be variation of climate, जलवायु का विचलन होगा, और एंथ्रोपोजेनिक कॉजेज से जो होगा वो परिवर्तन होगा। तो सिंपली यहाँ पे आप देखिए ये तीनों के तीनों कृत्रिम कारण हैं, और ये कौन सा कारण है? प्राकृतिक कारण है। तो सबसे पहले ऐसे ही छांट लीजिए।
तो उत्तर हो जाएगा एक दो चार। ठीक है, तीन को हम यहां पे हटा देंगे। चलते अगले प्रश्न की ओर। तो जो अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस पारिस्थितिकी तंत्र में पौधों का जैविक पदार्थ, यहां जैविक पदार्थ का मतलब क्या है थोड़ा ये भी देख लीजिए। Which of one of the following ecosystem has maximum plant biomass. देखो बायोमास को पर्यावरण में कहते हैं खड़ी फसल। अब यह खड़ी फसल कृषि वाली नहीं है, अर्थात किसी भी वृक्ष का जो कुल भार है, कुल भार ही होता है खड़ी फसल। अब इसीलिए कई बार डिटेल में जब तक आप नहीं पढ़ेंगे या शिक्षक पढ़ के आपको बताएं, कुल भार ही होता है खड़ी फसल या कुल भार ही होता है बायोमास। और जो पिरामिड तीन प्रकार का होता है पारिस्थितिकी में, संख्या पिरामिड, बायोमास पिरामिड और ऊर्जा पिरामिड। तो ये कह रहा है पौधों का जैविक पदार्थ अधिकतम होता है उष्णकटिबंधीय पतझड़ वन, ये उष्णकटिबंधीय पतझड़ वन हो सकता है मानसूनी वन, मानसूनी वन ये भारत और चीन में होगा। उष्णकटिबंधीय वर्षा वन ये हो जाएगा विषुवतीय वन, इक्वेटोरियल विषुवतीय वन। शीतोष्ण पतझड़ वन ये हो गया ब्रिटेन या आप ले लीजिए लॉरेंशिया प्लस पश्चिमी यूरोपीय। अब देखिए आप जहां से आपको बताया गया है सीधे सीधे प्रश्न वहीं से घुमा करके है। और रेगिस्तानी झाड़ियां यानी मरुस्थलीय, और ये बहुत स्पष्ट तौर पे जीसी लियोंग लिखते हैं कि विषुवतीय जो वनस्पति है, हालांकि जीसी लियोंग का इंफॉर्मेशन इस संदर्भ में नहीं है, आप जीडीपी डोमेस्टिक प्रोडक्ट जिसको इकोनॉमी कहते हैं, अगर आप इकोलॉजी के इसी के बेसिस पे ये बनता है, इकोलॉजी अर्थात पारिस्थितिकी के प्रोडक्टिविटी को काउंट करेंगे यानी पारिस्थितिकी उत्पादकता को, तो लगभग 50% से ज़्यादा विषुवतीय में है। 50% से ज़्यादा विषुवतीय में है जो खड़ी फसल है, तो इसमें तो कोई डाउट ही नहीं है कि उत्तर क्या होगा। अब आप सोचिए किस प्रकार से प्रश्न आ रहा है और किस प्रकार से उसका उत्तर निकल रहा है। 50% से ज़्यादा विषुवतीय में ही है, है ना। चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। यहां ध्यान रखिएगा सेकंड स्थान पर आता है मानसूनी, चूंकि मानसूनी दो है, उष्णकटिबंधीय मानसूनी जो भारतीय उपमहाद्वीप है, साथ में ला-, म्यांमार, लाओस, कंबोडिया, वियतनाम तक है, और शीतोष्ण मानसूनी हो जाता है चीन, जापान, कोरिया। अगला प्रश्न है, भारत सरकार ने वन संरक्षण अधिनियम किस वर्ष अधिनियमित किया था? The government of India enacted the forest conservation act in the year of, ये सिंपल हो जाएगा 1980।
भारत सरकार ने जो वन संरक्षण के लिए अधिनियम बनाया था, अब फिर वही देखिए यहाँ पर फिर से रिपीट हो रहा है। अर्थात किस वर्ष कौन सा भारत ने एक्ट यानी विधि बनाया किस चीज़ के लिए, जैसे टाइगर प्रोजेक्ट के लिए, हाथी परियोजना के लिए, कछुआ परियोजना के लिए, या वाइल्ड लाइफ सेंचुरी के लिए, या wild life sanctuary national park या बायोस्फीयर रिजर्व में क्या फ़र्क है, किसको संसद विधि बना के बना सकता है, किस पे संशोधन राज्य सरकारें भी कर सकती हैं, इस पे प्रत्येक वर्ष प्रश्न आता है। तो एक वही चार्ट बना करके आप याद कर लीजिए, इसका उत्तर हो जाएगा 1980। उम्मीद करते हैं प्रश्न का उत्तर तो चूंकि सब जगह मिल जाएगा। उम्मीद करता हूं मैं कि या टीम दृष्टि की ओर से कि आप प्रश्नों के आने के पैटर्न को भी आप समझ पा रहे होंगे, और इस पैटर्न को यदि आप समझने लगते हैं तो तैयारी की एक बेहतर रणनीति का निर्माण भी आप कर सकते हैं, और यदि आप ये कर पाएंगे तो निसंदेह सफलता बड़े आसानी से मिल सकती है। इन सफलता को भी आप सुनिश्चित कर सकते हैं। टीम दृष्टि का इस drishti ias के यूट्यूब चैनल के माध्यम से यही प्रयास भी है। तो सुरक्षित रहिए। अब प्रश्न चूँकि समाप्त हो चुके हैं, सुरक्षित रहिए। 2017 का अर्थात उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग के 2017 के प्रारंभिक परीक्षा में जो कुल प्रश्न पूछे गए थे भूगोल, पर्यावरण तथा पारिस्थितिकी से, उनको तीन क्रमिक वीडियोज़ के माध्यम से मैंने आप तक संप्रेषित किया है। आगे इसके बाद भी आप चीज़ों को देखते रहेंगे, मिलता रहेगा वीडियोज़। साथ कर रणनीति पर भी इसी प्रक्रिया में मुख्य परीक्षा के प्रश्नों का विश्लेषण भी आप तक हम पहुंचाएंगे। उसमें प्रश्न कैसे लिखे जाने चाहिए उसका अलग वीडियो होगा। साथ ही साथ जो प्रश्न आया हुआ है भूगोल का, आपदा प्रबंधन का, खासकर कृषि के प्रश्न बड़े ही चैलेंजिंग होते हैं, इकोनॉमी से भी कंसर्न होता है, और चूँकि कृषि तो कृषि, परिवहन, संचार या व्यापार ये सब लिखा हुआ है थर्ड पेपर में, अर्थात इकोनॉमिक्स के साथ, और नीतिगत तौर पे इकोनॉमिक्स ही कृषि के नीतियों को निर्धारित भी करता है, परंतु जो इतना ज़्यादा कंसेप्चुअल है, जैसे आप देखेंगे भारत के भूगोल जो मुख्य परीक्षा में प्रश्न आया है, भारत का भूगोल नहीं कहें, कृषि से जो प्रश्न आया वो थर्ड पेपर में आया है, भारतीय कृषि का महिलाकरण यूपीएससी ने पूछा हुआ है। इस प्रकार के कंसेप्चुअल प्रसंग से प्रश्न उठाए जा रहे हैं, आईसीआर के रिपोर्ट से उठाए जा रहे हैं, तो ऑब्वियसली, लेकिन इस, इस प्रकार के प्रश्नों का एक बहुत बड़ा फ़ायदा है, यदि आप बेहतर तैयारी करके जाते हैं तो लिख के आते हैं और नंबर भी पूरा पाते हैं, क्योंकि ऐसे प्रश्न का हवा भी सामान्य विद्यार्थियों को जो बेहतर तैयारी नहीं करते, रणनीतिक तैयारी नहीं करते, स्रोतों तक अपने पहुंच को सुनिश्चित नहीं करते, वो सफल भी हो जाते हैं। तो इसी के साथ इस सेशन का समाप्ति कर, समाप्त कर रहा हूँ मैं। 2017 उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग के तीनों वीडियोज़ आपको मिल चुके हैं, पढ़िए, तैयार कीजिए और सफल होइए। धन्यवाद एंड ऑल द बेस्ट.